राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं वाबंधों संसकार की बाते चनल में आपका स्वागत है बंधों आज अशाण मास गुरुवार के दिन मैं आपको श्रवन करवा रही हूँ भगवान विश्णों की कता बंधों जो कोई भी गुरुवार के दिन भगवान विश्णों की कता को सुनते हैं केले के पेड में जल चढ़ाते हैं हल्दी चढ़ाते हैं घी का दीपक लगाते हैं भगवान विश्णों उनके सभी मनोरत शिग्र पूरे कर देते हैं क्योंकि केले के पेड में भगवान वि की पूजा का विधान है बंधों फिर विश्णु कथा को अवश्य सुने भगवान विश्णु देखना आपके सभी मनोरत शिक्र पूरे कर देंगे बंधों यदि आपने यूट्यूब संसकार की बातें अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जिरूर करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके बोलो विश्णु भगवान की जय हो भीश्ण जी ने पूछा विप्रवर नुश्य को भी देवक्व, सुख, राज्य, धन, यश, विजे, भोग, अरग्य, आयू, विद्या, लक्ष्मी, पुत्र, बंधुवर्ग, एवं सब परकार के मंगल की प्राप्ति कैसे हो सकती है यहें बताने की क्रिपा करें बुलसत्य जीने कह राजन इस पृष्वीवर ब्रहामन सदाही विद्या आदी गुनों से युग्ट और श्री संपन होता है तीनो लोकों और परतेक युग में ब्रहामन देवता नित्य पवित्र माने गई हैं ब्रहामन देवताओं का भी देवता है संसार में उसके समान क कोई दूसर नहीं है वह साक्षात धर्म की मूर्ति है और इस प्रित्वी पर सब को मोक्ष प्रदान करने वाला है ब्रहामन सब लोगों का गुरु पुझ्य और तिर्थ सरुप मनुष्य है ब्रह्मा जी ने उसे सब देपनाओं का आश्य बताया है पुर्वकाल में नारण ज जिसे इस पुर्कार पूछा था ब्रह्मन कि इसकी पूझा करने पर भगवान लक्षमी पति प्रसन होते हैं ब्रह्मा जी बोले जिस पर ब्रहामन प्रसन होते हैं उस पर भगवान विश्नु भी प्रसन हो जाते हैं अते ब्रहामन की सेवा करने वाला मनुश्य पर ब्रंध प्रमात्मा को प्राप्त होता है ब्रहामन के श्रीर में सदा ही च्री विश्नु का निवास है जो दान, मान और सेवा आधिक के द्वारा प्रती दिन ब्रहामनों की पूजा करता है उसके द्वारा मानो शास्त्रिय विदी के अनुसार उत्तम दक्षना से युप सो यग्यों का अनुष्ठान हो जाता है जिसके घर पर आया हुआ विद्वान ब्रहामन निराश नहीं लोड़ता उसके संपूरन पापों का नाश हो जाता है वहें अक्षे स्वरक को प्राप्त होता है पवित्र देशकाल में सुपात्र ब्रहामन को जो धन दान किया जाता है उसे अक्षे जानना चाहिए वहें जनम जन्मांत्रों में भी फल देता रहता है ब्रहामनों की पूजा करने वाला मनुशे कभी दृद्र, दुखी और रोगी नहीं होता जिस घर के आंगन में ब्रहामनों की चरंधूली पढ़ने से पवित्तर एवंशुध होते रहते हैं विपुन्य चेत्र के सुमान हैं उन्हें यग्य करम के लिए शेष्ट माना गया है पुर्वकाल में ब्रह्मा जी के मुख से पहले ब्रहामन का प्राध दुर्भा हुआ फिर उसी मुख से जगत की सिष्टी और पालन के हेतुभूत वेद प्रगट हुए विधाता ने समस्त लोकों की पूजा ग्रहन करने के लिए समस्त यग्यों के अनुष्ठान के लिए ब्रहामन के ही मुख में वेदों को समर्पित किया पित्रियग, विवहा, अगनी होत्र, शांती करम सब प्रकार के मांगलिक कार्यों में ब्राहमन सदा उत्तम माने गए हैं ब्राहमन के ही मुख से देवता, हव्वेका और पित्तर कव्वेका उप्भो करते हैं ब्राहमन के बिना दान, होम और बली सब निश्वल होते हैं जहां ब्राहमनों को भोजन नहीं दिया जाता वहां असुर, प्रेद, दैत्य और रक्षस भोजन करते हैं दान, होम आदी में ब्राहमन को बुला कर उन्हीं से सब करम कराना चाहिए उत्तम देशकाल में उत्तम पात्र को दिया हुआ दान लाख गुना अधिक फल दायक होता है ब्राहमन को देखकर शद्धा पुर्वक उसको प्रणाम करना चाहिए उसके आशिरवाद से मनुष्य की आयू बढ़ती है वह चिरन जिवी होता है ब्राहमन को देखकर उसे प्रणाम ना करने से ब्राहमन के साथ द्वेश रखने से उसके प्रती अश्रद्धा करने से मनुष्यों की आयू शीन हो जाती है उनके धन एश्वरे का नाश होता है पर लोग में उनकी दुर्गती होती है ब्रहामन का पूजन करने से आयू, यश, विद्या और धन की वृदि होती है तधा मुनुष्य शेष्ट दशा को प्राप्त होता है इसमें तनिक भी संदे नहीं है जिन घरों में ब्रहामन के चर्नोदक से कीच नहीं होती जहां वेद और शास्त्रों की धनी नहीं सुनाई देती जो यग्यें, तरपन और ब्रहामनों के आशिरवाद से वंचित रहते हैं वे शम्शान के समान है नारग जी ने पुछा पिता जी, कौन ब्रहामन अत्यन पूजनिया है ब्रहामन और गुरु के लक्षन का यसावत वर्नन कीजिए ब्रह्मा जीने का बस श्रोतिये और सदाचारी ब्रहामन की नित्य पूजा करनी चाहिए जो उत्तम व्रत का पालन करने वाला और पापों से मुग्ध है वेह मनुश्यें तीर स्वरूप है उत्तम श्रोतिये कुल में उत्पन होकर भी जो वैदिक कर्मों का अनुष्ठान नहीं करता वेह पूजित नहीं होता असत श्यत्र मात्र कुल में जरम लेकर भी जो वेद अनुकूल करम करता है वेह पूजा के योग्य है जैसे महारिशी वेद व्यास और रिष्चेशिंग विश्वामित्र यदिपिश शत्रिय कुल में उत्पन है तथा पी अपने सत्कर्मों के कारण वेसमान है इसलिए बेटा तुम प्रित्वी के तिर्थ सरूप शोत्य और ब्रहामन के लक्षनों को सुनू इनके सुनने से सब पापों का नाश होता है ब्रहामन के बालक को जनम से ब्रहामन समयना चाहिए संसकारों से उसके दिट संग्या होती है विद्या पढ़ने से वेह भी प्रवनाम धारन कता है इस प्रकार जनम, संसकार और विद्या इन तीनों से युक्त होना शोतिय का लक्षन है जो विद्या, मंत्र, वेदों से शुद्ध होकर तीरस्चनान आदी के कारण भी पवित्र हो गया है वह ब्राहमन परम पूजनिय माना गया है जो सदा भगवान शीनारायन में भक्ति रखता है जिसका अंतहकरन शुद्ध है ज जो सब लोगों के प्रती समान भाव रखता है जिस के रिदय में गुरू, देवता, अतिथी के प्रती भगती है जो माता पिता की सेवा में लगा रहता है जिसका मन प्राई इस्त्री में कभी सुख कानभव नहीं करता जो सदा पुरानों की कथा कहता है और धार्मिक उपा दूसे का पूझन, न नाणा परकार के बरतों का अनुष्ठान करने से पवित्र हो गया है जो गंगाचि के जल का सेवन करता है उससे साथ वारता लाप करने से ही उत्तम गति की प्राति होती है, जो शक्तरू और मित्र दोनों के प्रतिद्यदेय भाव रखता है सब लोगो कि वहां वह कहा है इस बात को सपशुप से बटाई ब्रह्माजी बोले वैंतरी मंत्र का चंद गायत्री और देवता सविता निश्चित किये गए हैं। गायत्री देवी का वर्न शुकल मुख अगनी और रिशी विश्वामित्र है। ब्रह्मा जी उनके मस्तक स्थानिय हैं। उनकी शिखा रुद्र और रिदेश शिविश्णू है। उनका उपनयन करम में विनियोग होता है। गा गाइत्री के 24 अक्ष्रों का न्यास करके विज ब्रह्म लोक को प्राप्थ होता है परते एक अक्षर के देवता का ज्ञान प्राप्थ करने से विष्णू का सायुज्य मिलता है अब मैं गाइत्री का दूसरा निस्चित लक्षन बताता हूं बे अठारा अप्ष्रों का ये जुरु मंत्र है अगनी शबत से उसका अरंभ होता है स्वाहा से हकार पर उसकी स्माप्ती जल में खड़ा होकर इस मंत्र का सोबार जब करना चाहिए इससे क्रोडों पातक और उपातक नश्ट हो जाते है जब करने वाला पुरुष ब्रह्म हत्या आदी पापों से मुक्त होकर मेरे लोग को प्राक्त होता है बोलो विश्नु भगवान की जय हो राधे राधे जय श्री क्रिश्ना बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें धन्यवाद